आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। इलेवेंथ क्लास की जो NCERT की बुक है, भारत का संविधान सिद्धांत और व्यवहार, उसमें भारत का संविधान क्यों और कैसे वाला जो चैप्टर है उसको आज आपके सामने कंप्लीट करने की कोशिश होगी। भारत का संविधान जो है वो विश्व का सबसे बड़ा संविधान है, लिखित संविधान है। तो ऐसे में NCERT के अंदर सारी चीज़ों को स्पष्ट करने की कोशिश की गई है, क्योंकि इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट भी इसको मानी सी बातें देखेंगे, तो ऐसे में उनके लिए भी कोई दिक्कत ना हो, इसकी कोशिश की जाएगी। तो देखिए, किसी भी देश का जब संविधान बनता है तो मानी सी बात है कि उस देश का जो समाज होता है उसके आधार पर ही संविधान बनता है। तो समाज के अंदर होते क्या है, जैसे ये समाज देखिए सर्किल में, तो समाज के अंदर मानी सी बात है कि परिवार होते हैं, फिर परिवारों से ही समूह का निर्माण होता है, फिर समूहों के अंदर भिन्नता भी पाई जाती है। मानी सी बात है कि अगर भारत जैसे देश में देखें आप तो धार्मिक स्तर पर कितनी विविधता देखने को मिलती है। जहाँ एक तरफ बहुसंख्यक हिंदू समुदाय है, वहीं मुस्लिम समुदाय भी है, सिख समुदाय है। तो अलग-अलग प्रकार की, की सांस्कृतिक विभिन्नताएं भारत के अंदर मौजूद हैं। तो ऐसे में भारत का जो संविधान है, क्योंकि सबको लेकर के मानसी बात है साथ में चलेगा, तो इसीलिए भारत के संविधान में सारी चीज़ों को स्पष्ट रूप से लिख दिया गया है। क्योंकि इतना जटिल समाज है भारत का, तो उसमें संविधान में क्या होता है कि संविधान सबका कहीं ना कहीं प्रतिनिधित्व करता है, सबको लेकर के चलता है। तो इसीलिए आप देखेंगे कि भारत के संविधान में बहुत विविधता भी देखने को मिलती है, क्योंकि बहुत सारे सांस्कृतिक परिवेश हैं तो उनका भी समावेश जो है संविधान में देखने को मिलता है। सभी को कहीं ना कहीं सुरक्षा प्रदान की गई है। तो देखिए, सीधी सी बात है कि समाज के अंदर बहुत सारे परिवार होते हैं, फिर परिवारों से मिलके ही समूह का निर्माण होता है। और भारत में जो समूह हैं उनके अंदर मानी सी बात है कि भिन्नता पाई जाएगी। तो ऐसे में भिन्नता के आधार पर जब संविधान बनाया जाता है तो अगर सामूहिक भिन्नता जो है उसमें तालमेल स्थापित न किया जाए तो किसी भी देश को चला पाना जो है संभव नहीं होता है। तो इसलिए तालमेल जब होगा तभी उस देश की प्रगति होगी। तो ऐसे में भारत के संविधान में विभिन्न समूहों के मध्य जो है वो तालमेल स्थापित किया गया है, यानी वो मौलिक बातें उसमें शामिल की गई हैं जिन पर सभी समूहों की आम एक सहमति है। और जब सहमति होती है तभी मानी सी बात है कि कोई संविधान सफल हो पाता है। तो इसलिए जो समूह होते हैं उनके अंदर क्योंकि आपसी संबंध होगा, मानी सी बात है किसी क्षेत्र विशेष में अगर विभिन्न धार्मिक समूह रह रहे हैं या अलग-अलग सांस्कृतिक परिवेश के समूह रह रहे हैं तो उनमें तालमेल होगा। तो जब तालमेल होगा तो बेहतर ये है कि एक ऐसा संविधान हो जिस पर सभी का एक विश्वास हो, तो फिर उस आधार पर जो तालमेल होता है उसमें क्या होता है, उसमें प्रगति फिर आगे स्थापित होती है।
किसी प्रकार की अड़चन देखने को नहीं मिलती है। तो जब आपसी संबंध होते हैं तो मानी इस बात है कि भरोसे के आधार पर ही होंगे, तालमेल के आधार पर होंगे, तो भारतीय संविधान जो है उस तालमेल को स्थापित करने का प्रयास करता है। तो संविधान क्या देता है, उसका जो काम है वो आपसी समन्वय और विश्वास को बनाना जो है वो वही संविधान का मूलभूत काम होता है। और भारत जैसे एक जटिल समाज के अंदर जो है तालमेल को स्थापित करना कोई सरल काम नहीं था। इसीलिए जब भारत के संविधान का निर्माण हो रहा था तो संविधान सभा में विभिन्न मुद्दों पर बहुत व्यापक विमर्श हुआ था। तो इसलिए अगर आप देखेंगे संविधान का काम क्या है कि बुनियादी नियम उपलब्ध कराए जाते हैं। बुनियाद का मतलब ये है कि जैसे एक पेड़ होता है उसकी जड़ होती है, तो अगर जड़ सही होगी तो पेड़ भी सही रहेगा। तो इसलिए संविधान का काम क्या है कि बुनियादी नियम को उपलब्ध करा देना। उस पर, उन बुनियादी नियमों पर एक आम सहमति होती है सामूहिक स्तर पर, यानी समाज के अंदर जितने भिन्न भिन्न प्रकार के वर्ग हैं वो आपस में उनमें एक सहमति रहती है, तभी फिर संविधान चल भी पाता है। तो ये जो बुनियादी नियम होते हैं ये समूहों में तालमेल जो है वो स्थापित करने का काम करते हैं। तो देखिए हम आगे चलते हैं। अब अब हमने ये देख लिया कि संविधान का क्या काम है कि बुनियादी सिद्धांतों का जो समूह है उसी को हम कह सकते हैं। अगर पूछा जाए कि भाई संविधान क्या है, तो संविधान जो है वो बुनियादी सिद्धांतों का जो समूह होता है, संकलन है, उसी का नाम होता है। क्योंकि संविधान में विभिन्न प्रकार के नियम होते हैं, तो उनमें क्या है कि जब आपसी सहमति होगी तभी वो संविधान का निर्माण भी होगा, जिसको कि भारत की संविधान सभा ने भारत का संविधान बनाया तो भारत के समूहों को देखते हुए ही बनाया गया है। तो इसीलिए बुनियादी सिद्धांतों का जो समूह होता है उसी को हम संविधान कह सकते हैं। अब समाज में मानी बात है कि शक्ति का वितरण जो है वो स्पष्ट करने का काम जो है वो संविधान के माध्यम से किया जाएगा। ना समाज में जो शक्ति का वितरण होता है वो संविधान के द्वारा किया जाता है कि शक्ति किसके पास रहेगी। अब मानी सी बात है कि समाज में शक्ति तो उसी के पास रहेगी, वही कानून बनाएगा जिसकी सरकार होगी। तो सरकार का गठन भी संविधान में ही स्पष्ट रूप से लिखा रहता है कि संविधान किस प्रकार से बनेगी। जैसे कि भारत में संवैधानिक व्यवस्था है तो सरकार जो होती है वो संसद के प्रति उत्तरदायी होती है। लोकसभा के अंदर जो है बहुमत स्पष्ट करना पड़ता है, दो सौ बहत्तर या दो सौ तिहत्तर का आंकड़ा। लोकसभा की संख्या के आधार पर ही आधे से अधिक का जो देखा जाता है कि लोकसभा की कुल सदस्य संख्या का आधे से अधिक जो होता है वही बहुमत स्थापित करना होगा। तो ऐसे में दो सौ बहत्तर का बहुमत जब स्थापित होगा, लोकसभा में कोई पार्टी चुनाव जीत करके आएगी, वो स्थापित करेगी, तो उसी को जो है भारत का संविधान अनुमति देता है सरकार के गठन करने का। फिर सरकार का गठन होगा तो सरकार जो है फिर फैसला करेगी कि किस आधार पर कानूनों का निर्माण किया जाना है। तो समाज में शक्ति का वितरण जो है वो संविधान के माध्यम से ही स्पष्ट किया जाता है। और फिर जब संविधान के माध्यम से बता दिया जाता है कि किस समूह या संस्था को जो है वो शक्ति का उपयोग करने का अधिकार रहेगा, तो फिर उसी के माध्यम से यानी सरकार के माध्यम से जो सरकार बनेगी तो फिर वही जो है वो कानूनों का निर्माण करेगी और फिर देश की प्रगति में सरकार का योगदान होगा। तो ऐसे में समाज में शक्ति का वितरण और कानून कौन बनाएगा, इसकी स्थिति संविधान के द्वारा स्पष्ट की जाती है। क्योंकि संविधान का मतलब क्या है, वो बुनियादी बातें हैं जिससे आम लोग, आम समूह जो है उसमें सहमति होती है। तो सहमति किस आधार पर होती है कि भाई एक सरकार गठित होगी, वही जो है देश को चलाने का काम करेगी, इस पर सभी समूह सहमत होते हैं। तो संविधान ही तो बताएगा कि सरकार कौन बनाएगा, तो सरकार कैसे बनेगी, कहाँ बनेगी। तो भारत में संविधान ने स्पष्ट किया हुआ है कि हर पाँच साल पर चुनाव होगा, फिर लोगों के माध्यम से ही सरकार चुनी जाएगी, वो लोकसभा के प्रति पूरी तरह से उत्तरदायी होगी, जब तक बहुमत रहेगा तब तक सरकार सत्ता में बनी रहेगी, अधिकतम पाँच साल के लिए। तो इसलिए देखें अगर आप, भारत के संविधान ने स्पष्ट किया है कि भारत में संवैधानिक व्यवस्था है यानी संसदीय व्यवस्था है, तो ऐसे में सरकार का गठन संसद से ही होगा यानी लोकसभा से होगा। बाद में सरकार जो है वो राज्यसभा से, क्योंकि संसद में दो सदन होते हैं, लोकसभा राज्यसभा। अगर हम संसद की बात करें तो राष्ट्रपति लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर ही संसद बनती है। तो ऐसे में संसद के अंदर दो सदन है, लोकसभा राज्यसभा। तो राज्यों से जो है जो प्रतिनिधि चुन करके आते हैं वो विधायकों के द्वारा आते हैं। हर राज्य की जनसंख्या के हिसाब से राज्यसभा यानी जो अलग अलग प्रकार की विधानसभाएं होती हैं राज्यों में, वहाँ से जो विधायक होते हैं वो राज्य की जनसंख्या के हिसाब से राज्यसभा में सीटों का वितरण होता है। 250 सीटें राज्यसभा में हैं, तो ऐसे में हर राज्य की जनसंख्या के हिसाब से राज्यसभा के अंदर सांसद आते हैं, जो कि जनता के द्वारा निर्वाचित नहीं होते हैं, बल्कि विधायकों के द्वारा जनप्रतिनिधियों के माध्यम से वो निर्वाचित होकर के राज्यसभा में आते हैं। तो इसलिए राज्यसभा में, जो कि संसद का एक अंग है राज्यसभा, उसमें राज्यों का प्रतिनिधित्व होता है। हर राज्य की जनसंख्या के हिसाब से विधायकों के माध्यम से चुन करके वहाँ पर राज्यसभा में प्रतिनिधि आते हैं। इसी तरीके से जनसंख्या के हिसाब से भी लोकसभा में भी जनप्रतिनिधि आते हैं, लेकिन वो जनता के द्वारा सीधे निर्वाचित होकर के आते हैं। इसलिए लोकसभा और राज्यसभा में यही अंतर है कि लोकसभा में जो सांसद होते हैं वो जनता के द्वारा निर्वाचित होकर आते हैं, जबकि राज्यसभा में जो सांसद होते हैं वो विधायकों के द्वारा, जनप्रतिनिधियों के द्वारा निर्वाचित होकर के अपने अपने राज्य से आते हैं। तो इस तरीके से भारत में संसदीय शासन व्यवस्था लागू है कि लोकसभा से ही सरकार का निर्माण होगा। अब सरकार, मानी सी बात है कि जब शासन चलाएगी तो मंत्रिपरिषद का निर्माण होगा, जिसमें तीन प्रकार के मंत्री होते हैं मंत्रिपरिषद में, जिसमें कि केंद्रीय मंत्री होते हैं, राज्य मंत्री और उपमंत्री। ये तीन प्रकार के मंत्रियों से मिलकर के मंत्रिपरिषद बनती है। फिर मंत्रिपरिषद के अंतर्गत ही एक छोटा सा मतलब निकाय होता है जिसको मंत्रिमंडल कहा जाता है, जिसमें केंद्रीय मंत्री शामिल होते हैं जो कि सरकार चलाने का काम करते हैं। तो भारत के संविधान में लिखा हुआ है कि किसको शक्ति दी जाएगी और उस शक्ति का उपयोग कौन करेगा, ये सारी बातें लिखी हुई भारत के संविधान में।
और पूरी व्यवस्था दी हुई कि किस तरह से सरकार गठित होगी। तो इस तरह से कानून का निर्माण और सरकार का गठन ये भारतीय संविधान में लिखा हुआ है। अब मानी बात है सरकार का जब गठन होगा तो सरकार फिर कानून बनाने का काम करेगी, विधेयक लाएगी, विधेयक के माध्यम से कानूनों का निर्माण होता है और उसी आधार पर शासन चल रहा है, चलता है। वो जो संसद के माध्यम से जो सरकार कानून बनाएगी वो पूरे भारत में लागू होता है और राज्यों की विधानसभाओं से जो कानून पास होते हैं वो उसी राज्य की सीमा में ही लागू होते हैं। तो इस तरह से सरकार का गठन कैसे होगा ये भी संविधान में लिखा है। फिर सरकार का जब गठन हो जाता है तो सरकार फिर नियम बनाती है। तो इस तरीके से हम अगर देखें संविधान का दूसरा काम क्या है कि दूसरा काम ये संविधान का है कि निर्णय शक्ति किसके पास होगी, ये संविधान के माध्यम से स्पष्ट होता है कि समाज को चलाने की जो निर्णय शक्ति है वो सरकार चलाएगी तो वो किसके पास होगी, ये भारत के संविधान में लिखा हुआ है कि वो निर्णय शक्ति संविधान ने सरकार को दी हुई है। और सरकार कैसे बनेगी इसको भी स्पष्ट करना संविधान का दूसरा काम है। तो ये हमने देखा कि किस तरीके से व्यवस्था जो है वो संविधान के द्वारा स्थापित है। फिर देखिए आगे चलते हैं। तो ये हमने देख लिया कि संविधान का दूसरा काम भी देख लिया। अब संविधान का तीसरा काम देखिए कि सरकारी कानूनों पर सीमाएं लगाना। मानी बात है कि सरकार का गठन कैसे होगा। अब सरकार का गठन हो गया तो सरकार कानून बनाएगी, तो ऐसा ना हो क्योंकि भारत में विविध प्रकार के समूह हैं तो सरकार ऐसा कानून भी बना सकती है जो कि दूसरे समूहों को पसंद ना हो। तो ऐसे में संविधान तो तभी चलेगा जब सारे समूह उस पर एकमत होंगे। तो इसलिए तीसरा काम संविधान का क्या है कि सरकार की शक्ति पर, यानी कानून बनाने की शक्ति पर सीमाएं लगाना। सरकार जो है वो मन माने ढंग से कानून नहीं बना सकती क्योंकि वो शक्ति न्यायपालिका को संविधान ने दी हुई है। तो अगर कार्यपालिका के द्वारा, मंत्रिपरिषद के द्वारा, यानी सरकार के द्वारा कोई ऐसा कानून बनाया जाता है जो भारत के संविधान के मूल ढांचे के खिलाफ है या भारत के समाज की जो एकता और अखंडता है भारतीय समाज की, उसको अगर खंडित करने वाला होगा तो फिर न्यायपालिका के द्वारा उस कानून को रद्द कर दिया जाएगा, जो कि भारत के संविधान ने न्यायपालिका को शक्ति दी हुई है। तो इस तरह से न्यायपालिका का अंकुश जो है वो सरकार के ऊपर लगा रहता है। तो अगर संविधान शक्ति के वितरण को स्पष्ट करने का काम संविधान के द्वारा किया जाता है, उस शक्ति का उपयोग कौन करेगा इसको भी संविधान के द्वारा बताया जाता है। तो फिर शक्ति के उपयोग में जो सीमाएं हैं उस पर उसको भी लगाने का काम भारतीय संविधान में लिखा हुआ है, क्योंकि अनियंत्रित ढंग से शक्ति का उपयोग नहीं किया जा सकता। तो ये हमने देख लिया कि सरकारी कानूनों पर सीमाएं लगाने का काम जो है वो तीसरा काम है संविधान का। और ये इसलिए लगाई जाती हैं सीमाएं क्योंकि लोगों के मौलिक अधिकार होते हैं, उनकी रक्षा करना होता है। सरकार मौलिक अधिकारों का हनन नहीं कर सकती और इसी तरीके से किसी को भी मनचाहे ढंग से गिरफ्तार नहीं कर सकती, बल्कि गिरफ्तारी का कारण देना होगा। तो ये हमने संविधान का तीसरा काम भी देख लिया। अब देखिए हम आते हैं समाज का लक्ष्य, आकांक्षाएं, मानी सी बात है कि जब सरकार के ऊपर लगाम लगाने का काम किया जाएगा तो भारत के संविधान में व्यवस्था है कि सरकार पर लगाम भी लगाई जाती है और साथ में सरकार को छूट भी दी जाती है कि वो समाज की आकांक्षाएं होती हैं, लक्ष्य होता है, समय के साथ प्रगति करना होता है। तो ऐसे में संविधान के अंदर लचीलापन भी देखने को मिलता है, यानी सरकार को अनुमति रहती है कि सरकार समाज के निर्माण के लिए अपनी इच्छा के हिसाब से, समय की मांग के हिसाब से नियम कानून बना सके, तो शक्ति भी दी गई है। तो इसलिए कठोरता भी है कि मनमाने ढंग से सरकार नहीं चल सकती और साथ में सरकार को शक्ति भी दी गई है, तो इसलिए भारतीय संविधान में लचीलापन देखने को मिलता है। तो देखिए आप, मानी सी बात है कि समाज के अंदर उनके लक्ष्य होते हैं, समाज का लक्ष्य होता है, समाज के अंदर लोग होते हैं, सबकी अपनी अपनी आकांक्षाएं होती हैं, तो वो कैसे पूरे होंगे, कैसे उसको पूरा किया जाएगा? सरकार ही उसको पूरा करेगी, योजनाएं बनाएगी, नीति बनाएगी, पॉलिसी लागू करेगी। तो फिर सरकार को समर्थ बनाने का काम भी भारत के संविधान का ही होगा, मानी इस बात है कि संविधान का ही होगा। तो ऐसे में क्या होता है कि सरकार को जब समर्थ बनाया जाता है तो वह सरकार जो है वो योजनाओं को बना करके समाज के अंदर जो गरीबी है, जो असमानता है, उसको दूर करने का काम सरकार करती है। समाज के अंदर जातिवाद की भावना भी होती है तो उसको भी दूर करने का प्रयास किया जाता है, नस्ली भेदभाव होता है उसको भी समाप्त करने का काम किया जाता है। तो इस तरह से लोक कल्याण हो सके इसके लिए भारत के संविधान में सरकार को पर्याप्त अधिकार भी दिए गए हैं। आरक्षण की व्यवस्था लागू की गई ताकि समाज में दबे कुचले लोगों का, जो पिछड़े लोग हैं, उनका प्रतिनिधित्व हो सके, ताकि जो शासन सत्ता है उसमें भागीदारी सभी को हो सके। मानी सी बात है कि अगर एक वर्ग विशेष के लोग पिछड़े हुए हैं तो ऐसे में सीधी सी बात है कि उनको अगर शासन में भागीदारी नहीं दी जाएगी तो वो संतुलित विकास नहीं होगा, क्योंकि शासन स्तर पर निर्णय लिए जाते हैं। तो ऐसे में सभी समूहों की भागीदारी होना आवश्यक होता है और इसकी डिमांड भी की जाती रही समय समय पर। इसीलिए आरक्षण की व्यवस्था लागू की गई है ताकि जो है वो समाज के अंदर जो भी अधिकार के स्तर पर जो असमानता है उसे दूर किया जा सके। इसलिए बुनियादी सुविधाओं को उपलब्ध कराने का काम भी सरकार के द्वारा किया जाता है, तो सरकार को काफ़ी छूट जो है वो दी जाती है। तो ये भी हमने देख लिया। फिर देखिए आगे चलते हैं, चौथा काम क्या है यानी संविधान का, तो हमने तीन काम अब तक देख लिए। तो देखिए सरकार को समर्थ बनाना, मानी बात है कि संविधान के द्वारा ही सरकार को समर्थ बनाया जाएगा ताकि जनता की आकांक्षा पूरी हो सके। सीधी सी बात है कि जब सरकार समर्थ होगी तभी वो जनता की आकांक्षाओं को पूरा कर सकेगी और न्यायपूर्ण समाज का निर्माण हो सकेगा। और जो उचित परिस्थितियाँ होती हैं, यानी उचित परिस्थितियों का निर्माण हो सके। उचित परिस्थितियों का मतलब यह है कि समय के हिसाब से समाज में बदलाव होता रहता है, तो उचित परिस्थितियों का निर्माण समय समय पर किया जाना आवश्यक होता है, तो सरकार ही करेगी। तो सरकार को मानी बात है कि समर्थ बनाना पड़ेगा ताकि जनता की आकांक्षा आकांक्षा पूरी हो सके। फिर देखिए हम आगे चलते हैं। तो इस तरह से हमने देख लिया कि संविधान का क्या-क्या मतलब काम होता है। अब हम आते हैं अगले पक्ष पर, जिसमें है कि राष्ट्र की बुनियादी पहचान।
राष्ट्र की मानी सी बात है कि जो बुनियादी पहचान होती है वो संविधान के द्वारा ही स्थापित होती है, क्योंकि समाज के अंदर विभिन्न प्रकार के समूह होते हैं, वो बुनियादी सिद्धांतों पर सहमत होते हैं और फिर जब बुनियादी सिद्धांतों के आधार पर वो सहमत हो जाते हैं तो सरकार का गठन होता है। तो इस तरह से संविधान के माध्यम से ही क्या हो जाती है, एक राजनीतिक पहचान जो है स्थापित होती है, क्योंकि सरकार का गठन हो जाता है। जब सरकार का गठन होता है तो सरकार शासन करती है, तो एक राजनीतिक पहचान देने का काम संविधान के द्वारा किया जाता है। और क्यों किया जाता है? क्योंकि विभिन्न जो समूह होते हैं वो बुनियादी सिद्धांतों पर सहमत हो जाते हैं और फिर संविधान बनता है। तो इस तरह संविधान के द्वारा जो सरकार का निर्माण होता है उससे एक राजनीतिक पहचान क्या होती है, स्थापित होती है। तो इसलिए समाज को देखेंगे तो मानी बात है कि संविधान के ज़रिए ही लोगों की एक राजनीतिक पहचान स्थापित हो जाती है और ये जो सामूहिक पहचान होती है उसी को राजनीतिक पहचान कहते हैं। अब देखिए संवैधानिक नियम होते हैं, यानी जो संवैधानिक नियम होते हैं, देखिए विशाल ढांचा जिसके द्वारा हम अपनी आकांक्षाओं को मूर्त रूप देते हैं, क्योंकि जो संवैधानिक नियम होते हैं उनके अंदर एक विशाल ढांचा देखने को मिलता है। भारत का संविधान तो बहुत बड़ा संविधान है और उसमें सारी बातें लिखित रूप से लिखी गई हैं, क्योंकि अगर ऐसा नहीं किया जाएगा तो भारतीय समाज इतना जटिल है तो उसमें आपस में मतभेद हो सकते हैं, विवाद हो सकता है। तो विभिन्न समूहों में संतुलन हो सके इसके लिए इतना जो संवैधानिक नियम इतने बनाए गए हैं, विशाल ढांचा भारतीय संविधान का देखने को मिलता है। तो इस ढांचे के अंदर सारे लोगों को अधिकार दिया गया है कि लोग क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जब एक संविधान बन जाता है तो फिर आप मनमाने ढंग से काम नहीं कर सकते। तो इसलिए जब किसी देश के अंदर नागरिक होते हैं तो संविधान का पालन करते हैं, उसके तहत संविधान के तहत ही क्या किया जा सकता है और कौन-कौन से कार्य नहीं किए जा सकते हैं, ये सारी बातें लिखी होती हैं। तो इन बातों के आधार पर कहीं ना कहीं लोग नैतिक पक्षों पर चलते हैं, क्योंकि जो सही पक्ष होगा तो संविधान में लिखा होगा, लोग उसके तरफ प्रगति करेंगे। तो इसलिए संविधान के द्वारा नैतिक उन्नति भी जो है लोगों की की जाती है, क्योंकि लोग नियमों का पालन करते हैं। फिर आप देखते हैं, हम आगे चलते हैं, देखिए हम ये देखते हैं फिर कि संविधान जो है उसमें फिर आगे किताब के अंदर कुछ बातें दी गई हैं कि संविधान क्या है, कितना वो प्रभावी है, कितना न्यायपूर्ण है, ये कैसे पता लगाया जाए। तो इसके बारे में कुछ बातें दी गई हैं कि हम ये देख सकते हैं कि संविधान क्या है। तो मानी सी बात है कि संविधान क्या है, तो दो प्रकार का होता है संविधान। एक तो वो लिखित होता है, जैसे कि भारत का संविधान लिखित है, और एक इंग्लैंड के अगर हम संविधान को देखें तो वो अलिखित है। अब जो अलिखित संविधान है इंग्लैंड का, वो इसलिए क्योंकि वहाँ पे दस्तावेज़ और निर्णयों की एक लंबी श्रृंखला पहले से ही थी, तो इसलिए उन लोगों ने बेहतर नहीं समझा कि हम कोई लिखित रूप दें। तो वहाँ पर तो इसी तरीके से चल रहा है कि भारत के अंदर, क्योंकि भारत को आज़ादी मिली थी, आंदोलन चला था, तो इस इस इसके लिए ज़रूरी था कि भारतीय समाज वैसे भी जटिल था, यहाँ देशी रियासतें भी थीं, तो पुरानी व्यवस्था से नवीन व्यवस्था में प्रवेश करने के लिए ज़रूरी था कि वो एक समर्थ संविधान हो। इसीलिए संविधान सभा में सभी का प्रतिनिधित्व भी था और फिर आम सहमति से संविधान का निर्माण किया गया। तो इसलिए हम देखते हैं कि जब लिखित संविधान भारत का बना तो उसमें सारी बातें लिख दी गई कि राज्य का गठन कैसे होगा, राज्य किन सिद्धांतों का पालन करेगा, कैसे वो नीति का निर्माण करेगा, किस प्रकार से सरकार का गठन होगा, संसदीय व्यवस्था की सारी बातें जो है भारत के संविधान में लिखी हुई हैं। और उसी आधार पर देश आज जो है वो प्रगति कर रहा है, क्योंकि संविधान ने सारी बातों को एकदम स्पष्ट उल्लेख किया हुआ है, शक्ति का वितरण किया हुआ है। केंद्र सरकार को विषय आवंटित किए गए हैं, संघीय सरकार को, राज्य सरकारों को शक्ति दी गई है, उनके अपने विषय हैं, वो अपने विषयों में कानून बनाते हैं। तो एक संतुलित व्यवस्था भारत के संविधान में देखने को मिलती है। तो अब इसके देखिए प्रभावी पक्ष देख लेते हैं कि कितना प्रभावी होता है ये। तो हमने जान लिया क्या है संविधान, तो लिखित भी हो सकता है और अलिखित भी हो सकता है। अब अगर बात आती है वो कितना प्रभावी है, तो प्रभावी तभी हो सकता है, सीधी सी बात है कि जब जनता के द्वारा समर्थन मिलेगा तभी वो प्रभावी होगा। तो ये देखा जाएगा कि अगर किसी देश का संविधान लोकतांत्रिक तरीके से बनाया, जैसे कि अमेरिका के अंदर क्रांति के माध्यम से फिर जब क्रांति सफल हुई तो वहाँ संविधान का निर्माण किया गया। भारत के अंदर भी आंदोलन के माध्यम से फिर जब आज़ादी मिली तो संविधान का निर्माण किया गया। तो ये होता है कि जनता के द्वारा अगर समर्थित होकर के संविधान बनेगा तो लंबे समय तक चलेगा, लेकिन अगर सैनिक शासकों के अधीन कोई संविधान बनेगा तो उतना प्रभावी नहीं हो पाएगा। तो भारत का संविधान, क्योंकि भारत एक विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है, तो इसीलिए तो है लोकतांत्रिक व्यवस्था भारत में सफल, क्योंकि यहाँ पर संविधान के प्रति लोगों की निष्ठा है और जब निष्ठा रहती है तो लोग संविधान का पालन भी करते हैं। तो इसलिए हम ये देखते हैं कि जो प्रभावी पक्ष है उसमें बहुत सारे कारण हैं जिसके वजह से संविधान कितना प्रभावी हो सकता है देखा जा सकता है, क्योंकि भारत का संविधान भारत की जनता के द्वारा ही, उनके प्रतिनिधियों के द्वारा ही निर्मित किया गया था संविधान सभा के द्वारा, तो इसलिए भारतीय जनता का पूरा सपोर्ट है, तो इसलिए भारत का संविधान सफल है। भारत देखें, अमेरिका, दक्षिण अफ्रीका, ये सब आंदोलन के फलस्वरूप इनके संविधान का निर्माण हुआ, तो जनता की डिमांड को ही आगे रखा गया, इसलिए संविधान सफल है। अब भारत के संविधान को देखें अगर, तो संविधान सभा जो है वो दिसंबर 1946 से लेकर के नवंबर उन्नीस सौ उनचास के मध्य, मतलब इसका क्रियाकलाप दिखाई पड़ता है इस अवधि के दौरान, यानी दिसंबर 1946 से नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक भारतीय संविधान सभा ने अपनी गतिविधियों को संपन्न किया और भारतीय संविधान का निर्माण किया। तो ये बात आती है कि कितना प्रभावी है, तो यही बात है कि वो किस तरह से उसको बनाया गया है, क्योंकि भारत में लोकतांत्रिक व्यवस्था के आधार पर उसको निर्मित किया गया, इसलिए भारत का संविधान सफल है। और अमेरिका में भी यही व्यवस्था है और दक्षिण अफ्रीका में भी है। तो ये डिपेंड करता है कि वो किन परिस्थितियों में संविधान का निर्माण हुआ और किन लोगों ने किया। अगर सैनिक शासक कर रहे हैं तो मानी इस बात वो अपने पक्ष को उसमें प्रभावी रखेंगे तो जनता का पक्ष कमज़ोर हो जाएगा। तो ये बात आती है वो कितना प्रभावी है और कितना न्यायपूर्ण है, तो ये भी बात आ जाएगी। मानी सी बात है कि न्यायपूर्ण व्यवस्था तो तभी होगी क्योंकि भारत में लोकतांत्रिक व्यवस्था है, तो इसलिए भारत का संविधान पूरी तरीके से न्यायपूर्ण भी है कि वो सारे समूहों को वो संतुष्ट करता है और इसी आधार पर प्रगति भी हो रही है। फिर देखिए हम आगे चलते हैं, आगे भी दिखाई पड़ता है कि संविधान मौलिक प्रावधान, यानी संविधान के जो मौलिक प्रावधान हैं देखें हम तो आदर कब मिलेगा भारतीय संविधान को? भाई सीधी सी बात है कि संविधान को आदर कब मिलेगा? वो संविधान को तो तब आदर मिलेगा ना कि संविधान के अंदर संतुलित व्यवस्था हो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि अगर संविधान में बहुसंख्यकों को मान लीजिए बहुत अधिकार दे दिया गया और वो अल्पसंख्यकों का उत्पीड़न करने लगेंगे तो फिर अल्पसंख्यक संविधान को मानी सी बात है आदर नहीं देंगे, उसको स्वीकार नहीं करेंगे। तो इसलिए देखें, अगर समाज को हम भारतीय समाज को देखें तो बहुसंख्यक भी भारत के समाज में है और अल्पसंख्यक भी हैं। तो इसलिए अगर बहुसंख्यक जो है वो अधिक शक्ति उनको दे दी जाएगी संविधान में तो सीधी सी बात है कि उसका दुरुपयोग होगा और अल्पसंख्यकों का उत्पीड़न होगा। और अगर उत्पीड़न होगा तो वो संविधान को क्यों मानेंगे? बगावत कर सकते हैं, विद्रोह कर सकते हैं, ऐसा विभिन्न देशों में दिखाई भी पड़ता है। तो इसलिए भारत के संविधान में संतुलित व्यवस्था रखी गई है, यानी सबके मौलिक अधिकार निश्चित किए गए हैं, कोई समूह किसी का उत्पीड़न नहीं कर सकता, एक सशक्त न्यायपालिका भारत में एकीकृत दिखाई पड़ती है, तो इसीलिए भारतीय व्यवस्था सफल है। तो ये हमने देख लिया कि संविधान को कब मतलब आदर मिलता है, जब उसके अंदर प्रावधान निष्पक्ष होते हैं, किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाता, तो वो संविधान सफल रहता है। और इसीलिए भारत का संविधान सफल भी है, क्योंकि भारत के संविधान में स्वतंत्रता, समानता, ये सारी बातें दिखाई पड़ती हैं, क्योंकि इसमें सबको जो है वो समान भागीदारी है, स्वतंत्रता के मामले में सबको आज़ादी है, समानता की बात भारतीय संविधान में की गई है, तो उसकी जितनी रक्षा होगी स्वतंत्रता और समानता की, उतना ही सम्मान मिलेगा। तो भारत के संविधान में तो स्वतंत्रता और समानता की बात की ही गई है, तो इसलिए सारे समुदाय भारत के संविधान को स्वीकार करते हैं। इसीलिए फिर देखिए आगे चलते हैं हम, संस्था संतुलित रूपरेखा एक का एक मिलता है उसमें शीर्षक। तो इसमें यह दिया गया कि जो भी भारत में संस्थाएं हैं, चाहे कार्यपालिका हो, चाहे वो विधायिका हो, चाहे न्यायपालिका हो, शक्ति का वितरण किया गया है, तो कार्यपालिका को भी नियंत्रित रखा गया है और विधायिका के भी अपनी सीमाएं हैं, और इसी तरीके से न्यायपालिका को भी शक्ति भारतीय संविधान ने ही दी हुई है। तो इस तरीके से कोई भी संस्था भारत के संविधान को विकृत न कर सके, भारत के ऊपर कब्जा न स्थापित कर सके, अपना प्रभुत्व न स्थापित कर सके, इसके लिए भारतीय संविधान में एक संतुलित रूपरेखा दी गई है कि किस संस्था को, यानी सरकार जो भी है वो भी एक संस्था ही है, विधायिका है, कार्यपालिका है, न्यायपालिका, सब संस्थाएं हैं ये, तो इनको जो है एक संतुलित शक्ति प्रदान की गई है, कोई किसी की शक्ति का उल्लंघन नहीं कर सकता। तो इसलिए भारतीय व्यवस्था सफल है, क्योंकि संविधान ने ही सारे प्रावधान किए हुए हैं, इस तरह से संतुलन स्थापित किया हुआ है कि कहीं भी अतिक्रमण देखने को नहीं मिलता है, कोई अपने अधिकारों का दुरुपयोग नहीं कर सकता। न्यायपालिका जो है वो उसी वक्त हस्तक्षेप करके जो भी अतिक्रमण करने वाली शक्ति होगी उसको रोक देगी। तो ये भी हमने देखा कि शक्तियों का वितरण जो है वो एकदम सही ढंग से कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका में किया गया है। भारतीय संविधान की बहुत बड़ी विशेषता है। फिर देखिए जो संस्थाएं हैं, मानी सी बात है कि बाध्यकारी पक्ष भी होता है और लचीला पक्ष भी है। जो भी संस्थाएं हैं वो अपनी अपनी शक्तियों में रहेगी, अपनी अपनी परिधि में रह करके ही कार्य करेंगी। संविधान में लिखा हुआ है कि कोई भी अपनी शक्ति का उल्लंघन नहीं कर सकता, इसलिए बाध्यकारी पक्ष भी संविधान में है जो सब पर लागू होते हैं, कार्यपालिका पे भी, विधायिका पे भी, न्यायपालिका पे भी। और लचीला पक्ष भी है, क्योंकि लचीला इसलिए है ताकि नियम प्रक्रिया और ये सारे मामले उसमें लचीलापन भी दिखाई पड़ता है, ताकि विकास की गतिविधि जो है वो रुके ना, वो लगातार जो है वो चलती रहे। तो इसलिए संस्थाओं को आज़ादी भी दी गई है और वो अपनी आज़ादी का, स्वतंत्रता का दुरुपयोग ना कर सकें, इसके लिए प्रावधान भी किए गए हैं उनके ऊपर रोक लगाने के। तो इसलिए अवरोध और संतुलन जो है वो भारतीय संविधान की सफलता का बहुत बड़ा आधार है कि अवरोध भी है कि संस्थाएँ दुरुपयोग ना करें अपनी शक्ति का, और संतुलन भी है, उनको शक्ति भी दी गई ताकि वो प्रगति भी करें। तो इसलिए भारत में प्रगति दिखाई पड़ रही है और भारतीय संविधान पूरी तरह से सफल है। फिर देखिए आगे चलते हैं कि भारतीय संविधान अब कैसे बना, एक शीर्षक उसमें दिया हुआ है पुस्तक में NCERT में। तो देखिए भारतीय संविधान का अगर निर्माण देखें तो 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी। और इसके मानी बात है कि संविधान सभा जब गठित होगी तो उसके सदस्य भी होंगे। तो इसके जो सदस्य थे यानी संविधान सभा के, क्योंकि संविधान सभा ने ही भारतीय संविधान का निर्माण किया है और भारतीय संविधान में विभिन्न प्रकार के प्रतिनिधि थे। 10 लाख की संख्या पर एक सदस्यों का निर्वाचन किया गया था संविधान सभा के। तो 1935 में स्थापित जो प्रांतीय विधानसभा थी उसी से अप्रत्यक्ष रूप से चुने गए सदस्य से संविधान सभा बनी थी। यानी 1935 में जो प्रांतीय विधानसभा गठित की गई थी अंग्रेज़ों के समय में, तो उसी से यानी प्रांतीय विधानसभाओं से ही अप्रत्यक्ष रूप से, डायरेक्ट नहीं बल्कि अप्रत्यक्ष रूप से जो है वो चुने गए सदस्यों से संविधान सभा बनी थी और 10 लाख पर एक सदस्यों का प्रावधान किया गया था और फिर वो सारे सदस्यों ने बैठक करके भारतीय संविधान का निर्माण किया। तो सभा की रचना कैबिनेट मिशन के, अब ये संविधान सभा है इसके बारे में देखें तो इसकी रचना जो की गई संविधान सभा की, वो कैबिनेट मिशन जो गठित किया गया था उसके प्रस्ताव के हिसाब से ही की गई थी। तो इसलिए एक पूरी व्यवस्था संविधान सभा के निर्माण में भी देखने को मिलती है। 10 लाख जनसंख्या पर एक सीट जो है आवंटित की गई थी। अब मानी सी बात है कि जब संविधान सभा बनी थी तो ब्रिटिश सरकार द्वारा शासित राज्य के लिए दो सौ बानवे सदस्यों का प्रावधान किया गया था संविधान सभा में। यानी जो क्षेत्र ब्रिटिश सरकार के अधीन थे वहाँ दो सौ बानवे सदस्यों की व्यवस्था थी और देसी रियासतें भी थी, उनके लिए तिरानवे सीट का प्रावधान किया गया था। तो इस तरीके से इन सदस्यों के माध्यम से एक पूरी सामूहिक व्यवस्था स्थापित हुई और फिर संविधान सभा बनी और उसने क्या किया, फिर भारत के संविधान का निर्माण किया। जो प्रांत यानी जो प्रांत थे उनमें जो सीटों का विभाजन देखने को मिलता है तो उसमें सामान्य मुसलमान और सिख इस आधार पर प्रांतीय व्यवस्था जो थी उसमें सीटों का विभाजन किया गया था। यानी कुछ सामान्य सीट थी, मुसलमानों को भी सीट मिली थी, रिजर्व की गई थी और सिखों को भी सुरक्षा प्रदान की गई थी। तो ये पूरी व्यवस्था दिखाई पड़ती है। तो इस तरह से तीन सौ पचासी सदस्य जो हैं वो कुल मिलाकर के संविधान सभा में यानी उसका गठन हुआ था। देसी रियासतें भी थी, तिरानवे वहाँ से और दो सौ बानवे मिलाएंगे आप तो तीन सौ पचासी सदस्य हो जाते हैं। अब कामकाज शैली देखिए आप कि किस हिसाब से वो कामकाज की शैली हुई। बाद में जब भारत का विभाजन हुआ तो मानी सी बात है कि वो सदस्य जो संविधान सभा के थे वो पाकिस्तान में चले गए, तो सदस्यों की संख्या जो है घट जाएगी। तो हम देखें कामकाज की शैली को देखें तो यानी संविधान जब जब संविधान का निर्माण हो रहा था तो संविधान सभा किस ढंग से कार्य कर रही थी, तो बहस पर मानी बात है कि जो मुद्दे थे उस पर बहस पर आधारित व्यवस्था थी कि किसी भी मुद्दे पर एक व्यापक विचार विमर्श होता था, उस पर बहस होती थी, तब जाकर कोई आम राय अगर स्थापित होती थी तो उस आधार पर उस व्यवस्था के मामले में एक आम सहमति बन जाती थी, वरना फिर मतदान की स्थिति दिखाई पड़ती है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि बहस पर आधारित व्यवस्था थी, यानी पूरा विचार विमर्श गंभीरतापूर्वक किसी भी विषय पर किसी भी मुद्दे पर किया जाता था, तब जाकर के किसी भी विषय के मामले में उसके सारे पक्ष स्पष्ट हो जाते थे और फिर अगर कोई कमी होती तो उसको दूर कर लिया जाता था। तो अगर हम शासन प्रणाली देखें तो मानी सी बात है कि जब संविधान सभा बन रही थी तो ये हुआ कि भाई सरकार को, सरकार का स्वरूप क्या होगा, क्या केंद्रीकृत व्यवस्था की जाए, केंद्र को सबसे अधिक शक्ति जाए कि विकेंद्रीकृत व्यवस्था स्थापित की जाए, कैसी शासन प्रणाली भारत में होगी। तो ये सारा बहस का मुद्दा बना हुआ था। राज्यों के बीच संबंध कैसे होंगे, न्याय प्रणाली की शक्ति कैसे होगी, तो इन सारी बातों पर संविधान सभा में बहस हुई थी। फिर देखिए सार्वभौमिक मताधिकार का जो पहलू था, इस पर बिना विवाद के ही ये पक्ष जो है वो पास हो गया था, यानी इस पर कोई विवाद नहीं हुआ था। और जो भी चर्चा होती थी उसके बाकायदा खंड जो है वो प्रकाशित किए जाते थे ताकि लोग उसको पढ़ सकें। फिर हम देखते हैं कार्यविधि, यानी किस हिसाब से संविधान सभा काम करती थी, तो इसके लिए आठ कमेटियों का गठन किया गया था। और ये कमेटियां जो थीं वो अपने अपने जो भी इनको विषय आवंटित किए गए थे उस विषयों के हिसाब से ही ये उसका प्रारूप भी संविधान का निर्मित करती थी ये कमेटियां। तो ऐसे में आठ कमेटियों का गठन किया गया था और इस आठ कमेटियों के माध्यम से भारतीय संविधान का निर्माण जो है वो किया गया। तो फिर इसमें होता था कि जो कमेटियां गठित हो जाती थी तो उसमें एक आम राय स्थापित की जाती थी। कोशिश यही होती थी कि आम राय से मुद्दों पर सहमति बन जाए और उनका प्रावधान किया जाए। अगर आम राय नहीं हो पाती थी तो फिर मत विभाजन का पहलू जो है वो अपनाया जाता था। तो कुल मिलाकर देखें तो दो वर्ष ग्यारह महीने में कुल एक सौ जो बैठकें हुई हैं वो एक सौ छियासठ दिनों तक चली थी लगभग। तो दो वर्ष ग्यारह महीना जो है भारत के संविधान के निर्माण करने में मान के चले कि इतना समय लगा था। तो इससे पता चलता है कि विश्व का इतना बड़ा संविधान है, सबसे बड़ा, तो मानी सी बात है कि सारे मुद्दों पर जब विचार किया जाएगा तो समय तो लगेगा ही, बैठकें बहुत सारी आयोजित की जाएंगी।
तो अब हम देखते हैं कि भारत के संविधान में इतनी विविधता दिखाई पड़ती है। संविधान सभा के अंदर ही विभिन्न प्रकार के संप्रदायों के, समुदायों के लोग थे। तो ये व्यवस्था कैसे सफल रही इतनी संविधान सभा की? इसलिए कि जो राष्ट्रीय आंदोलन चल रहा था उसमें विभिन्न प्रकार के मुद्दों पर एक आम सहमति पहले से ही बन गई थी। तो इसीलिए जब संविधान सभा बनी तो उसमें कोई बहुत बड़ा विवाद देखने को नहीं मिला और लोग जो है वो संविधान का निर्माण करने में सफल रहे, क्योंकि राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान ही बहुत सारे मुद्दों पर एक आम सहमति पार्टियों में बन गई थी। तो इसीलिए अब देखें कि संविधान सभा जो है विविधतापूर्ण थी, तो उसमें संचालन इसका मानी सी बात है कि मुश्किल होगा, क्योंकि संविधान सभा में हर प्रकार के अलग-अलग समुदायों की जाति के लोग हैं, तो उसमें फिर क्या होगा कि संचालन मुश्किल होगा, लेकिन राष्ट्रीय आंदोलन में ही वो सहमति बन गई थी, इसलिए दिक्कत नहीं आ पाई। फिर देखिए आप उद्देश्य प्रस्ताव जो जवाहरलाल नेहरू ने पेश किया था, तो उसमें भी क्या है, राष्ट्रीय आंदोलन में सारी आदर्श जो स्थिति थी, जो बातें थीं, जो इस पर आम सहमति थी, इस उद्देश्य प्रस्ताव में देखने को मिलती है, जो कि जवाहरलाल नेहरू ने 1946 में पेश किया था। और इसी प्रस्ताव के आधार पर देखें संविधान में समानता, स्वतंत्रता, लोकतंत्र, संप्रभुता, ये सब बातें जो हैं इनका सबका समावेश किया गया। तो यह उद्देश्य प्रस्ताव कहाँ से आ गया? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसको कहाँ से पेश किया? वही जो कि स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान जिन मुद्दों पर एक आम सहमति बनी थी उसी को उद्देश्य प्रस्ताव उन्होंने पेश कर दिया था। फिर हम देखते हैं आगे संस्थागत व्यवस्थाएं देखिए। संस्थागत व्यवस्थाओं में संस्थाओं में संतुलन स्थापित किया गया है, यानी जो भी संस्थाएं सरकार चलाती हैं, जैसे कि विधायिका है, कार्यपालिका है, न्यायपालिका है, और भी सरकारी बहुत सारे संस्थान हैं, तो उनमें एक संतुलन की व्यवस्था दिखाई पड़ती है। भारत में जो भी व्यवस्था है संविधान के तहत स्थापित की गई है, उसमें संतुलन पर सबसे ज़्यादा बल दिया गया है। अब संस्थाओं में संतुलन इसलिए रख गया कि क्योंकि लोकतंत्र को स्थापित करना सबसे ज़रूरी था। अगर संस्थाएं अपने अधिकारों का अतिक्रमण करेंगी तो लोकतांत्रिक व्यवस्था जो है खंडित होगी। इसलिए ज़रूरी था कि संविधान में स्पष्ट प्रावधान किया जाए कि कोई भी संस्था अपने अधिकारों से आगे ना जाए। तो इसीलिए आप देखेंगे कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका को स्पष्ट कार्यक्षेत्र दिया गया है और अपने कार्यक्षेत्र में ही ये कार्य भी करती हैं। फिर देखिए संसदीय शासन व्यवस्था भारत में स्थापित है संविधान के द्वारा कि संसद के तहत जो है वो व्यवस्था चलती है, संसद में ही कानून बनाया जाता है, संसद से ही सरकार का यानी लोकसभा से ही सरकार का निर्माण होता है, वहीं पर बहुमत साबित किया जाता है, तब सरकार का गठन होता है। तो ये सारी बातें संविधान में लिखी हुई हैं। इसलिए संघात्मक शासन प्रणाली भी देखिए भारत के संविधान में लिखी हुई है, जिसमें कि केंद्र और राज्य सरकारों को अस्तित्व है, केंद्र को भी विषय आवंटित किए गए हैं, राज्य सरकारों को विषय आवंटित किए गए हैं। दोनों सरकारें अपने अधिकारों के तहत रह करके शासन करती हैं। बस ये है क्योंकि भारत का विभाजन हो गया था, इसलिए केंद्र को ज़्यादा मजबूत बनाने का प्रयास किया गया है। तो ये संविधान सभा में ही था। मानी सी बात है, जब किसी देश का विभाजन हो जाएगा तो आगे इस प्रकार की स्थिति न उत्पन्न हो, इसलिए केंद्र को मजबूत करना ज़रूरी था।
फिर हम देखते हैं विदेशी पक्ष, यानी भारत का जब संविधान बन रहा था तो मानी सी बात है कि विदेशी संविधानों से भी मदद ली गई। तो पुस्तक में तो लिखा हुआ है, देखिए विदेशी पक्षों में ब्रिटिश संविधान से क्या क्या बातें ली गई। सर्वाधिक मत प्राप्ति जीत का फैसला, यानी जो चुनाव होता है तो उसमें उसी कैंडिडेट को विजेता घोषित किया जाता है जिसको सबसे ज़्यादा मत मिलता है, तो ये बात भी जो है ब्रिटिश संविधान से ली गई है। सरकार का जो संसदीय पक्ष स्वरूप है वो भी ब्रिटिश संविधान से लिया गया है। कानून का शासन है भारत के अंदर, ये भी ब्रिटिश संविधान की देन है। विधायिका का जो अध्यक्ष होता है, यानी लोकसभा के जो अध्यक्ष होते हैं, राज्यसभा में भी आप ले सकते हैं, तो उनके क्या उनका अधिकार होगा, ये सारी बातें ब्रिटिश की संविधान से ली गई हैं। अब अमेरिका से देखिए कौन से पक्ष लिए गए हैं। तो जो अध्यक्ष का पद होता है, लोकसभा का अध्यक्ष होता है, तो क्या अध्यक्ष के अधिकार होंगे, ये सारी बातें ब्रिटिश संविधान से ली गई हैं। अमेरिका से देखिए आप, मौलिक अधिकार लिया गया अमेरिका से, न्यायिक पुनरावलोकन पुनरावलोकन लिया गया है कि सरकार कोई कानून बनाती है मान लीजिए, तो उसकी न्यायिक समीक्षा की जा सकती है। अगर वो संविधान के मूलभूत ढांचे का उल्लंघन उस संविधान मतलब कानून के द्वारा किया जाएगा तो न्यायपालिका उस कानून को शून्य घोषित कर देगी। न्यायपालिका अपने द्वारा दिए गए किसी निर्णय को दोबारा रिव्यू भी कर सकती है। तो यही है न्यायिक पुनरावलोकन, ताकि सरकार को नियंत्रित किया जा सके। आयरलैंड के संविधान से देखिए क्या बातें ली गई, नीति निर्देशक तत्व लिए गए हैं। फ्रांस के संविधान से देखिए स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व की बात ली गई है। फिर देखिए आगे चलते हैं, कनाडा के संविधान से संघात्मक व्यवस्था ली गई है, जिसमें केंद्र और राज्य का अस्तित्व है, शक्तियों का वितरण है, शक्तियों का विभाजन है, और जो अवशिष्ट शक्तियाँ होती हैं वो भी कनाडा के संविधान से ली गई हैं। तो ये आपके सामने मैंने NCERT में जो बातें थी इस चैप्टर में उसे आपके सामने रखने की कोशिश की है। तो उम्मीद है इससे आप लोगों को फ़ायदा होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें, शेयर भी करें। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।